सबसे पहले कुछ ट्रमेनालोजीज देख लेते हैं अलकलाइन अर्थ मेटल होता है सेकेंड ग्रुप एलिमेंट जैसे मैगनीशियम कैल्शियम हमें नहीं पता कि यह मेटल कौन है तो हम सिंप्ली एम से इसको रिप्रेजेंट करेंगे बट अगर यह नाइट्रोजन के साथ रियक्ट करेगा तो इस पर टू प्लस चार्ज आ जा बनेगा that will be M3N2 तो हमें इस मेटल का नाम नहीं पता हमें इस मेटल का ओमिक वेट निकालना है पर हमें यह जरूर पता है कि अगर वो नाइट्रोजन के साथ बॉन बनाएगा और एक कंपाउंड बनेगा तो उस कंपाउंड का फॉर्मूला कुछ इस तरह का दिखेगा इस इसको अगर नो बालंस्ट रियक्शन के तरह लिखो तो थ्री आटम्स ओफ इस मेटल रियाक्ट विद वन मॉलेक्यूल अफ नाइट्रोजन तो प्रोड्यूस एंट्री एंट्टू कुछ वाल्यूस हमें दी हुएं 12 ग्राम यह मैटल का 12 ग्राम नाइट्रोजन के कुछ न आगया that 12 ग्राम उफ मेटल रियाक्ट विद 2.8 ग्राम उफ नाइट्रोजन नाव सिंस मुझे यह पता है कि नाइट्रोजन एंटू का मोलर मास होदा 28 तो हम अपने इस के लिए हम इसको सिंप्लिफाइ करने के लिए इन दोनों को अगए 10 से मॉल्टिप्लाइ कर दें तो यह बन जागा 28 और यह बन जागा 120 तो ऐसा बोल जाकता हूँ इफ 2.8 ग्राम्स अफ नाइट्रोजन रियाक्ट विद 12 ग्राम उफ मेटल थें 28 ग्राम्स अफ नाइट्रोजन तो एक मॉल है तो 28 भी एक ही मॉल का मास है तो यह तो पर्फेक्टली ओल्राइट कोई दिक्कत नहीं है इसमें बट यहां पर कहें 120 is the mass of metal पट मुझे क्या दिख रहा है कि यहां पर तो तीन तीन आटम्स है तो एक आटम का मास 40 है इसलिए तीन आटम मिलके 120 हुए और वो 120 ग्राम्स अफ मेटल रियक्ट्स वे 28 ग्राम्स अफ नाइट्रोजन जो कि हम ऐसा बोल सकते हैं कि 12 ग्राम्स रियक्ट्स वे 2.8 ग्राम्स तो यह क्वेस्चन काफी सारे एक्जाम्स में उसके बाद आया पर वैल्यूस चेंज करके तो यहां पर वैल्यूस कुछ भी दी हों आपको बस बेसिक क्या ध्यान रखना है कि नाइट्राइड का मतलब होता है एन 3 माइनस और यहां पर जो मेटल है वो अलकलाइन अथ मेटल है तो अगर यहां पर अलकली मेटल लिखा होता तो फिर इट कुछी जा सकते हैं तो we can expect this type of question in the upcoming exam. Thank you.